नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे खास शो में और मैं हूं आपके साथ गौरव राजेंद्र। दरअसल आपको बता दें कि भारत ने गेहूं की कमी की वजह से इसके निर्यात पर रोक लगा दी। अब IMF चीफ ने भी भारत से विनती की है कि निर्यात पर रोक हटा लिया जाए, वरना बहुत बड़ा खाद्यान्न संकट खड़ा हो जाएगा। अब ऐसे में आपको जानना यह दिलचस्प हो जाता है कि आखिरकार IMF ने क्यों विनती की है, आखिरकार क्या है पूरी रिपोर्ट, देखिए इस रिपोर्ट में। यूक्रेन संकट के बीच गेहूं की सप्लाई में कमी और भारत द्वारा निर्यात बंद किए जाने के बाद यूरोप में खाद्यान्न को लेकर खलबली मची हुई है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF चीफ ने भी अब भारत से विनती की है कि जल्द से जल्द गेहूं के निर्यात बैन पर विचार किया जाए और इसे हटा लिया जाए। स्विट्जरलैंड के दावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दौरान उन्होंने कहा कि अगर भारत बैन नहीं हटाएगा तो कई दूसरे देश भी ऐसा करने लगेंगे और फिर खाद्य संकट से निपटना मुश्किल हो जाएगा। IMF चीफ ने एक टीवी चैनल से बात करते हुए कहा कि मुझे पता है कि भारत को 135 करोड़ लोगों का पेट भरना है। इस बार भीषण गर्मी और लू की वजह से गेहूं की पैदावार भी कम हुई है। फिर भी मैं विनती करती हूं कि भारत अपने फैसले पर फिर से विचार करे और निर्यात पर लगाए प्रतिबंधों को हटा ले। अगर और भी देश ऐसा करने लगेंगे तो हमारे पास इस समस्या से निपटना मुश्किल हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF की महानिदेशक क्रिस्टलिना जॉर्जिया ने दुनिया के मंदी की तरफ बढ़ने को लेकर जताई जा रही आशंकाओं पर सोमवार को कहा कि फिलहाल ऐसी स्थिति नहीं है, लेकिन यह पूरी तरह परिदृश्य से बाहर भी नहीं है। वैश्विक अर्थव्यवस्था के बारे में आयोजित एक चर्चा में हिस्सा लेते हुए IMF प्रमुख ने कहा कि यह एक मुश्किल साल होने वाला है और रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से खाद्य उत्पादनों की कीमतों का बढ़ना एक बड़ी समस्या बनी हुई है। उन्होंने कहा कि जहां तक वैश्विक परिदृश्य का सवाल है तो उसकी स्थिति काफी कुछ दावोस के मौसम जैसी ही है, जहां क्षितिज पर अंधेरा छाया हुआ है। इसके साथ ही उन्होंने बढ़ती ब्याज दरों, मुद्रास्फीति, डॉलर के मजबूत होने और चीन में सुस्ती, जलवायु संकट और क्रिप्टो करेंसी की बिगड़ती हुई स्थिति पर भी जिक्र किया।
मुताबिक चीनी व्यापार वैश्विक बाजार में हेरफेर करने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने कहा कि भारतीय गेहूं अब ज़रूरतमंद देशों को जाएगा। जी हां, आपको बता दें कि एक आधिकारिक अधिसूचना के अनुसार अगर बात करें तो भारत ने बढ़ती घरेलू कीमतों को नियंत्रण करने के लिए उपयोग के तहत गेहूं के निर्यात पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगा दिया है। हालांकि निर्यात शिपमेंट जिसके लिए इस अधिसूचना की तारीख को या उससे पहले अपरिवर्तनीय ऋण पत्र यानी एलओसी जारी किए गए हैं कि अनुमति दी जाएगी। विदेश व्यापार महानिदेशालय यानी डीजीएफटी ने तेरह मई को एक अधिसूचना में कहा भी था। इसने यह भी यहाँ पर स्पष्ट किया कि अन्य देशों को उनकी खाद्य सुरक्षा ज़रूरतों को पूरा करने के लिए और उनकी सरकारों के अनुरोध के आधार पर सरकार द्वारा दी गई अनुमति के आधार पर गेहूं के निर्यात की अनुमति दी जाएगी। तो फ़िलहाल जो है ये भी आ, सूचना निकल कर आ रही है दोस्तों, ये जो गेहूं के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया गया है इसमें विदेशी खिलाड़ियों यानी ख़ास तौर पर चीन को जिस तरीके से आप जानते हैं कि किस तरीके से जमाखोरी के लिए नंबर वन अपने लिए जाना जाता है, तो ऐसे में ये जो डिसीजन भारतीय सरकार ने लिया है यहाँ पर आ, तत्काल प्रभाव से निर्यात को प्रतिबंधित कर दिया है। भारतीय गेहूँ की जमाखोरी के प्रयास को कुचलने की मदद यहाँ पर साफ तौर पर इस कदम से मिलती हुई नज़र आएगी। चूँकि गुरुवार को मीडिया में ऐसी खबरें आई कि भारत सरकार ने तत्काल प्रभाव से गेहूं के निर्यात पर अस्थायी रूप से रोक लगा दी है। मीडिया रिपोर्ट में कहा गया कि मोदी सरकार का निर्णय किसान विरोधी है, क्योंकि इसने किसानों को अपनी उपज को बहुत अधिक वैश्विक दरों पर बेचने के अवसर से वंचित कर दिया है। वैश्विक कृषि बाजार तब से अस्थिर रहा है जब रूस ने यूक्रेन में विशेष विशेष सैन्य अभियान शुरू किया, जो एक प्रमुख गेहूं उत्पादक देश और यूरोपीय बाजार के लिए एक महत्वपूर्ण आपूर्तिकर्ता है। नतीजतन वैश्विक बाजार में कम आपूर्ति और बढ़ती मांग के कारण गेहूं की कीमतों में वृद्धि हुई। कीमतों में अचानक वृद्धि ने छोटे और गरीब देशों को प्रभावित किया है, जिन्हें न केवल वैश्विक आपूर्तिकर्ताओं से गेहूं खरीदना मुश्किल हो रहा है, बल्कि उच्च आयात बिलों से भी बाधा आ रही है। आपको बता दें कि वैश्विक बाजार की अगर बात करें, कृषि बाजार की अगर बात करें तो अस्थिरता और कीमतों में उतार चढ़ाव की आशंका को देखते हुए भारत सरकार ने गेहूं पर निर्यात नियंत्रण आदेश लागू करने के लिए एक विवेकपूर्ण कदम उठाया है।
तो फिलहाल इस शो में इतना ही। आपसे लगातार मुलाकात होती रहेगी और आपसे लगातार रूबरू होते रहेंगे हर एक अपडेट के साथ में, तमाम जो अच्छी जानकारियां हैं सटीक एनालिसिस के साथ में ajayastromoneyguru पर। और तब तक के लिए आप देखते रहिए ajayastromoneyguru. नमस्कार।